आज की इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने Nothing Phone 2 ए Android Mobile Phone में आप अपने Mobile Phone से Fingerprint Lock को Remove कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको Detail में जानकारी देने वालों तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Mobile Phone का Setting का पेज ओपन कर लेना है इसमें आपको नीचे आना है यहाँ पर आपको यह Option मिल जाता है Security and Privacy इसे टैप करना है अब इस पेज में आप नीचे आएंगी तो आपको यह Device Unlock का ओपशन सेलेक्ट करना है अब इस पेज में आपको नीचे Fingerprint का यहाँजा option सेलेक्ट करना है अब इस पेज में आपको Mobile Phone का Screen Lock एंटर करना है तो देखें जैसे आप Screen Lock एंटर करेंगे तो आपको यह वाला परी जाएगा fingerprint का इसमें आपको Finger 1, Finger 2, Finger 3 यानि जितने fingerprint lock आपने लगा रखेंगे सारे आपको यहाँ पर दिखाई देंगे तो finger के सामने finger के सामने delete का icon यह बना होगा इस तरीके का इसे tap करना है अब इस पेज में आपको Yes Remove का यह option टैप कर देना है तो आप देख सकते है Finger 1 यहाँ से delete हो चुगा है तो इस तरीके से आप अपने मुवाल फोन से fingerprint lock को remove कर सकते है यानि fingerprint lock को हटा सकते है इस तरीके से ठीके ना